Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान पुलिस एसआई भर्ती परीक्षा 2021 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार हिंदी के मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपने चार मॉडल पेपर है वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना इसमें पांचवा नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों, अगर आपने पिछले चार मॉडल पेपर अगर नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा Rajasthan police SI Hindi model paper के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके पिछले चार मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न है, टॉप सौ प्रश्न है, यानी कि यह मॉडल पेपर में सौ प्रश्न शामिल किए गए हैं। हूबहू आपको ऐसा ही पेपर देखने को मिलेगा, ठीक है। देखिए, किराएदार सामासिक पद में समास है, बताइए किराएदार सामासिक पद में समास कौन सा है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? किराए का दार, यानी कि अलुक तत्पुरुष समास का इसमें क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है। तो इसमें राइट आंसर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बानवे सामासिक पद में समास है, बानवे, बताइए द्वंद्व समास है ये, और द्वंद्व में भी कौन सा द्वंद्व है? तो दोस्तों ये आपको याद रखना है कि इतरेतर द्वंद्व है। इसमें कौन सा द्वंद्व है? इतरेतर द्वंद्व। अब इतरेतर द्वंद्व में क्या होता है, और शब्द का प्रयोग होता है। अब इसमें देखिए बानवे यानी कि नब्बे और दो, नब्बे और दो, तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, इसमें लोहागढ़ सामासिक पद का सही समास विग्रह है। लोहागढ़ सामासिक पद का सही समास विग्रह है तो वो क्या है? तो वो है दोस्तों इसमें बताइए, ये आपको सभी को पता होगा, लोहागढ़ एक किला है जो कहां पर है? भरतपुर में, ठीक है। तो दोस्तों लोहे के समान अजयगढ़, अजयगढ़ है वह बताइए, तो भरतपुर का किला, यानी कि लोहे के समान अजयगढ़ है जो वह भरतपुर का किला। तो अपना इसमें राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन, ठीक है। आगे देखिए, कन्यादान का सही समास विग्रह है। कन्यादान का सही समास विग्रह क्या है? तो कन्या का दान, क्या हो जाएगा? कन्या का दान। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कन्या का दान। आगे देखिए, चालीस पचास का समास विग्रह होगा, चालीस पचास का समास विग्रह होगा तो क्या होगा बताइए?
तो ये होगा दोस्तों 40 से लेकर 50 तक। अपन बोलते हैं कि 40 से 50 के मध्य हो सकते हैं, तो दोस्तों 40 से 50 तक, यानी कि 40 से लेकर 50 तक ये वैकल्पिक द्वंद्व समास का उदाहरण है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, इसमें भाई बिरादर का सही समास विग्रह होगा। भाई बिरादर का सही समास विग्रह होगा तो क्या होगा? तो वो होगा दोस्तों समाहार द्वंद्व समास। क्या होगा? समाहार द्वंद्व समास। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा भाई बिरादर आदि। क्या हो जाएगा? भाई बिरादर आदि। ये इसका सही समास विग्रह हो जाएगा। और इसमें कौन सा समास समास है? तो समाहार द्वंद्व समास है इसमें, ठीक है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, नर शार्दुल सामासिक पद का सही समास विग्रह होगा। नर शार्दुल सामासिक पद का सही समास विग्रह होगा तो वो क्या होगा बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है शार्दुल रूपी नर, शार्दुल रूपी नर। और इसमें दोस्तों कर्मधारय समास का इसमें क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। इसमें उपमेय उपमान का संबंध बताया गया है, ठीक है। तो इसमें D number option right answer. आगे देखिए, पनघट समस्त पद का सही समास विग्रह होगा। पनघट समस्त पद का सही समास विग्रह होगा तो वो सम, सही समास विग्रह क्या होगा? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है पानी भरा जाने वाला घाट है। पानी भरा जाने वाला घाट है उसको बोलते हैं दोस्तों पनघट, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। कर्मधारय समास का इसमें क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है। आगे देखिए, निम्न में से बहुव्रीहि समास के उदाहरण का चुनाव कीजिए। बताइए बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा है? इसमें आपको पता चल गया होगा दोस्तों, यहाँ पे देखिए राइट आंसर हो जाएगा इसका अंशुमाली। यानी कि दोस्तों अगर अपन इसका विग्रह करें तो क्या हो जाएगा? अंशुओं की माला पहनता है जो, यानी कि अंशुओं मतलब किरणों, किरणों की माला जो पहनता है वह कौन? सूर्य। तो अपना इसमें right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, पयोद शब्द में संधि का भेद है। बताइए पयोद शब्द में संधि का भेद है तो वो कौन सा भेद है? तो दोस्तों इसमें विसर्ग संधि का क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों इसका अगर अपन संधि विच्छेद करें तो क्या होगा? तो दोस्तों पय के साथ में विसर्ग प्लस the, तो इसमें दोस्तों विसर्ग संधि का इसमें क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है। ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विसर्ग संधि का इसमें प्रयोग हुआ है, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, अन्वेषणा शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। अन्वेषणा, अन्वेषणा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अनु प्लस ऐषणा, और इसमें यण संधि का क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा अनु प्लस ऐषणा। ऐषणा ए के ऊपर मात्रा नहीं है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का जो ऑप्शन है बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, आगे देखिए मित्रों, इसमें बारह नंबर का प्रश्न है। देखिए मंदोदरी शब्द का संधि विच्छेद है, बताइए मंदोदरी शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका संधि विच्छेद होगा दोस्तों मंद प्लस उदरी, मंद प्लस उदरी। अब यहाँ पर आपको एक मात्रा दिख रही है मंदोदरी के अंदर, तो यहाँ पर कौन सी संधि आएगी? तो इसमें गुण संधि का प्रयोग होगा। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? मंद प्लस उदरी। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें तेरह नंबर का प्रश्न है। देखिए संख्यागमन शब्द में संधि का भेद है। संख्यागमन शब्द में संधि का भेद है तो वो क्या भेद है? तो दोस्तों बताइए क्या होगा? तो यहाँ पर दोस्तों देखिए संख्यागमन यानी कि सखी प्लस आगमन, सखी प्लस आगमन। तो दोस्तों इसमें यण स्वर संधि का क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है। यण स्वर संधि के बारे में आप सभी जानते होंगे कि यह र ल व के आगे अगर आधा कटा हुआ अक्षर आ जाए तो वहां पर यण संधि का प्रयोग होता है। और यहाँ पे देखिए यह के आगे आपको यहाँ पे यह है वो कटा हुआ मिल रहा है, तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? यण संधि का इसमें प्रयोग हुआ है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, आगे देखिए इसमें प्रियवंदा, इसमें देखिए प्रियवंदा का सही संधि विच्छेद हो, बताइए क्या है इसका सही संधि विच्छेद? तो दोस्तों इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रियम प्लस वदा, प्रियम प्लस वदा। इसमें व्यंजन संधि का क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है। तो इसमें right answer D number option सही उत्तर। आगे देखिए निह प्लस शास्त्र का सही संधि होगा, बताइए निह प्लस शास्त्र का सही संधि होगा तो क्या होगा इसमें? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? ये हो जाएगा दोस्तों इसमें निश्वास, क्या हो जाएगा? निश्वास, सॉरी इसमें देखिए निशास्त्र, निह प्लस शास्त्र का संधि विच्छेद क्या होगा? तो निशास्त्र, ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सोलह नंबर का प्रश्न है, नीरस शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। नीरस शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो दोस्तों नीह प्लस रस, क्या हो जाएगा? नीह प्लस रस। तो इसमें राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नीह प्लस रस। इसमें विसर्ग संधि का क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है। आगे देखिए निम्न में से कौन सा शब्द वृद्धि संधि का अपवाद है? बताइए निम्न में से कौन सा शब्द वृद्धि संधि का अपवाद है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए वृद्धि संधि, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए प्रमोजस्वी और जलोद और महोज, इन तीनों के अंदर तो आपको दिख रहा होगा कि इन तीनों के अंदर वृद्धि संधि है, लेकिन यहाँ पे अपवाद पूछा है। तो अपवाद है दोस्तों इसमें शुद्धोदन, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। देखिए शुद्धोदन में वैसे तो होना चाहिए गुण संधि, लेकिन अब इसमें है वृद्धि संधि। देखिए अगर अपन इसका संधि विच्छेद करें तो क्या होगा, शुद्ध प्लस ओदन, यानी कि मात्राओं में वृद्धि न होने के बाद भी इसका संधि विच्छेद करते समय वृद्धि संधि के नियमों का पालन है वो किया जाता है, इसलिए क्या है, ये अपवाद है, ठीक है, ये अपवाद भी आपको याद रखना है। ये शुद्धोदन है, ये वृद्धि संधि का उदाहरण है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। अठारह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए यदि पदांत आ को छोड़कर अन्य किसी स्वर के बाद स हो तो स किसमें बदल जाएगा? यदि पदांत आ को छोड़कर अन्य किसी स्वर के बाद स हो तो स किसमें बदल जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों इसमें स है वो आधे स में बदल जाएगा और ये षटकोण वाला स है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है। जैसे कि अगर अपन इसका दे, जैसे देखें अभिषेक, अभिषेक के अंदर ये वाले से का प्रयोग होता है, ठीक है। अगर अपन इसका संधि विच्छेद करें तो क्या हो जाएगा, अभि प्लस सेक, ये वाला से आ जाता है, ठीक है, अभि प्लस सेक वाले में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना। तो इसमें right answer D number option सही उत्तर। आगे देखिए, प्राक उपसर्ग किस अर्थ का द्योतक है? प्राक उपसर्ग किस अर्थ का द्योतक है? तो राइट आंसर हो जाएगा वो है पहले का, यानी कि आपने देखा होगा प्राक ऐतिहासिक, यानी कि पहले का, प्राक का मतलब होता है पहले का, तो सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, किस शब्द में उत उपसर्ग नहीं जुड़ा है? उत उपसर्ग है वो किसमें नहीं जुड़ा है वो अपने को यहाँ पर बताना है। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों उत्पात, उत्पात के अंदर देखिए उत्पाद, ठीक है, उत्पाद के अंदर अगर अपन इसका संधि विच्छेद करें तो क्या होगा, उद प्लस पाद, तो इसमें उद क्या है, उपसर्ग है, इसमें उद उपसर्ग लग रहा है, बाकी तीनों के अंदर दोस्तों उत उपसर्ग लग रहा है, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 21 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से किस शब्द में दो उपसर्ग जुड़े हुए हैं? दो उपसर्ग किसमें जुड़े हुए हैं बताइए दोस्तों। यहां पर देखिए निश्चित, सावधान, ठीक है, तो इसमें सावधान के अंदर देखिए दोस्तों स प्लस अव प्लस धान, यहाँ पर धान क्या है? तो दोस्तों धान है वो क्या है? तो ये मूल शब्द है। क्या है? धान है, ये क्या है? मूल शब्द। और इसमें दो उपसर्ग कौन कौन से लगे हुए हैं? एक तो लगा हुआ है स और एक लगा हुआ है अव। ठीक है, तो अपना इसमें राइट आंसर स प्लस अव प्लस धान यानी कि सावधान, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए, निम्न में से उर्दू भाषा के उपसर्ग का चयन कीजिए। उर्दू भाषा का उपसर्ग कौन सा है? तो दोस्तों उर्दू भाषा का उपसर्ग है इसमें अल। ठीक है, अल है, ये उर्दू भाषा का उपसर्ग है, ये आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, जैसे अलकायदा, ठीक है, तो इसमें अल है वो क्या है? उर्दू उपसर्ग है। आगे देखिए, इसमें निम्न में से असुमेलित उपसर्ग वाले विकल्प का चुनाव कीजिए। निम्न में से असुमेलित उपसर्ग वाले विकल्प का चुनाव कीजिए। तो देखिए दोस्तों, इसमें अनाथ, ठीक है, इसमें देखिए अनाथ, तो इसमें ए प्लस नाथ, इसमें ए उपसर्ग है, ठीक है, और शेष में दोस्तों अन उपसर्ग है वो जुड़ा हुआ है। ठीक है, यहाँ पे देखिए अनंत के अंदर, अनादि के अंदर और अनेक के अंदर, इनके अंदर अन उपसर्ग जुड़ा हुआ है और यहाँ पे अनाथ के अंदर अ उपसर्ग जुड़ा हुआ है, यानी कि सबसे भिन्न है ना ये, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस शब्द में सम उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? सम उपसर्ग का प्रयोग किसमें हुआ है बताइए। देखिए इसमें संदेहास्पद, संदेहास्पद में देखिए दोस्तों, देखिए सम प्लस सम उपसर्ग है इसमें, देह है इसमें मूल शब्द है और आस्पद इसमें प्रत्यय है। ठीक है, तो सम प्लस देह प्लस आस्पद, ठीक है, संदेहास्पद, इस शब्द के अंदर उपसर्ग लगा हुआ है सम और प्रत्यय लगा हुआ है आस्पद, तो यहाँ पे सम उपसर्ग का पूछा है, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें पर्यवेक्षण शब्द से जुड़े उपसर्ग हटा लेने पर मूल शब्द बनेगा। पर्यवेक्षण शब्द से जुड़े उपसर्ग हटा लेने पर मूल शब्द बनेगा, तो मूल शब्द क्या बनेगा? तो दोस्तों इसमें देखिए मूल शब्द इसमें बनेगा इक्षण। ठीक है, इसमें देखिए पर्यवेक्षण शब्द में जुड़े उपसर्ग को हटा लेने पर मूल शब्द इक्षण बनेगा। क्या बनेगा? इक्षण। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, परि प्लस अव प्लस इक्षण, ठीक है, तो इसमें इक्षण क्या है? मूल शब्द है। ठीक है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। 26 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से कौन सा उपसर्ग अभाव का अर्थ नहीं देता? अभाव का अर्थ नहीं देता, बताइए।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ए, अन और अन, ये तीनों दोस्तों अभाव के अर्थ देते हैं, लेकिन यहाँ पे अव जो उपसर्ग है ये अभाव का अर्थ है वो नहीं देता है, ये देता है बुरा, ठीक है, हीन, नीचा, ठीक है, इनका अर्थ देता है ये अव उपसर्ग। तो इसमें right answer A number option सही उत्तर। आगे देखिए, उर्दू भाषा का एन उपसर्ग किस अर्थ का द्योतक है? उर्दू भाषा का एन उपसर्ग किस अर्थ का द्योतक है? तो दोस्तों एन का मतलब होता है ठीक, क्या होता है? ठीक। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए, निम्न में से उर्दू भाषा के प्रत्यय का चुनाव कीजिए। उर्दू भाषा के प्रत्यय का चुनाव है वो कौन सा है बताइए। तो इसमें खुशी है, ये उर्दू भाषा का प्रत्यय है, ये आपको याद रखना है, खुशी। तो इसमें right answer B number option बिल्कुल सही उत्तर है। 29 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए, निम्न में से कृतवाचक कृत प्रत्यय किस शब्द में लगा है? निम्न में से कृतवाचक कृत प्रत्यय किस शब्द में लगा है ये बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, देखिए दौड़ाक, दौड़ाक के अंदर देखिए दौड़ प्लस आक, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ये यही हो जाएगा, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि धातु के अंत में जुड़कर कर्ता का बोध कराने वाले शब्द का निर्माण करने वाला जो प्रत्यय है वो है दोस्तों इसमें कौन सा, आक, ठीक है। अगर अपन इसमें ना जोड़ दे दौड़ में तो क्या हो जाएगा, दौड़ना, ठीक है। तो इसमें दौड़ाक इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, संबंधवाचक तद्धितांत शब्द का चुनाव कीजिए। संबंधवाचक तद्धितांत शब्द का चुनाव कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए चमकीला, ठीक है, यानी कि चमक प्लस इला, तो इसमें C number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें निम्न में से एक असंगत कृदंत है उसका चुनाव कीजिए। निम्न में से एक है असंगत कृदंत है उसका चुनाव कीजिए। तो दोस्तों देखिए इसमें कौन सा हो जाएगा, खिलाड़ी, लेखक, कड़ियाल, ठेला। तो दोस्तों इसमें देखिए ठेला, तो ठेल प्लस आ, ठीक है, ये करणवाचक कृत प्रत्यय है, ठीक है। बाकी सभी के अंदर कृतवाचक कृत प्रत्यय है, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ये करणवाचक कृत प्रत्यय है, ठीक है, ठेला, ठेल प्लस आ, और बाकी तीनों के अंदर दोस्तों कृतवाचक कृत प्रत्यय है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। बत्तीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, पुस्तक शब्द में कौन सा प्रत्यय जोड़ा जाए कि वह स्त्री बोधक तद्धितांत बन जाए? पुस्तक शब्द में कौन सा प्रत्यय जोड़ा जाए कि वह स्त्री बोधक तद्धितांत बन जाए? तो दोस्तों इसमें देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो देखिए इसमें पुस्तक शब्द में कौन सा प्रत्यय जोड़ा जाए कि वह स्त्री बोधक तद्धितांत बन जाए? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इक्का। ठीक है, जैसे पुस्तक है और पुस्तक के अंदर अगर अपन इक्का जोड़ते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए पुस्तक शब्द में अपन ने इक्का जोड़ा तो क्या हो गया? पुस्तिका। ठीक है, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा और ये स्त्री बोधक तद्धितांत बन गया। आगे देखिए निम्न में से किस प्रत्यय का प्रयोग स्त्री बोधक तद्धित प्रत्यय में नहीं होता? किस प्रत्यय का प्रयोग स्त्री बोधक तद्धित प्रत्यय में नहीं होता? तो दोस्तों देखिए यहाँ पर देखिए उक, ठीक है, जैसे कामुक, भिक्षुक, ठीक है, ये पुल्लिंग शब्दों के साथ ही इसका प्रयोग होता है उक का। बाकी इका, आइन, आनी, इन तीनों का प्रयोग है वो स्त्री बोधक तद्धित प्रत्यय के लिए होता है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए चौंतीस नंबर प्रश्न है, किस शब्द में अप्रत्यय का प्रयोग हुआ है? किस शब्द में अप्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो इसमें देखिए वासुदेव, तो क्या हो जाएगा? वसुदेव प्लस ए, वसुदेव प्लस ए। इसमें दोस्तों देखिए वसुदेव प्लस ए, बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। इसमें यह प्रत्यय है वो जुड़ा हुआ है, ठीक है, इस सॉरी इसमें ऐश्वर्य, दैत्य और काव्य, इन तीनों के अंदर यह प्रत्यय जुड़ा हुआ है, ठीक है, याद रखना है आपको। और वसुदेव प्लस ए, तो इसमें ए प्रत्यय है, ठीक है, तो इसमें right answer B number option सही उत्तर। आगे देखिए माधव शब्द में प्रत्यय है, माधव शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो दोस्तों मधु प्लस ए, मधु प्लस ए, तो इसमें ए क्या है? प्रत्यय है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए तद्धित प्रत्यय के भेद होते हैं, बताइए तद्धित प्रत्यय के कितने भेद होते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तद्धित प्रत्यय के छह भेद होते हैं। कितने होते हैं तद्धित प्रत्यय के भेद? तो दोस्तों छह होते हैं तद्धित प्रत्यय के भेद, यह आपको इसमें याद रखना है। और ये प्रश्न है ये काफी बार है वो परीक्षा में पूछा जा चुका है, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। तद्धित प्रत्यय के कितने भेद होते हैं? तो दोस्तों छह भेद होते हैं, ठीक है, याद रखना है आपको। कौन कौन से होते हैं तो आपको पता चल गया होगा दोस्तों। कृतवाचक तद्धित प्रत्यय, भाववाचक तद्धित प्रत्यय, संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय, अपत्यवाचक तद्धित प्रत्यय, उनतावाचक तद्धित प्रत्यय और दोस्तों सबके लास्ट वाला है स्त्री बोधक तद्धित प्रत्यय। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? छह प्रकार के हैं तद्धित प्रत्यय, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए सैंतीस नंबर का प्रश्न है, गाड़ी टकाटक स्थिति में है, वाक्य में रेखांकित शब्द व्युत्पत्ति के आधार पर है। तो टकाटक बताइए कौन सा शब्द है ये टकाटक? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है अपना इसमें कौन सा, तो ये दोस्तों देशज शब्द है, ठीक है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्न में से तत्सम शब्द का चुनाव कीजिए। तत्सम शब्द कौन सा है? तो जहां पर भी आपको आदि रह की मात्रा दिख जाए वहां पर आपको क्या करना है, तो दोस्तों तत्सम शब्द करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आश्चर्य, आश्चर्य के अंदर क्या होगा, तो इसमें तत्सम शब्द है। अगर इसका तद्भव करें तो इसका तद्भव क्या होगा, अचरज होगा। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्न में से तद्भव शब्द का चुनाव कीजिए। तो तद्भव शब्द को, शब्द का अपने को क्या करना है, चुनाव करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सौंठ, ठीक है, ये आपको यहाँ पे सौंठ दिख रहा है ना, ये सौंठ है, ये तत्सम रूप, इसका जो तत्सम रूप है वो हो जाएगा सुष्टि, सुष्टि हो जाएगा इसका तत्सम रूप। ये क्या है, सौंठ, ये तद्भव रूप है, ठीक है। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गमला शब्द किस भाषा का है? गमला शब्द किस भाषा का है बताइए। तो ये शब्द है दोस्तों जापानी भाषा का शब्द है गमला, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, गुड़ खाए गुलगुलों से परहेज का अर्थ है, बताइए गुड़ खाए गुलगुलों से परहेज का अर्थ है तो क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, गुड़ तो खा रहा है और गुलगुलों से क्या बोल रहा है, परहेज है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है झूठा ढोंग करना। तो इसमें right answer C number option सही उत्तर। आगे देखिए, इसमें कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली का अर्थ है, बताइए क्या अर्थ है इसका? इसका अर्थ है दोस्तों अत्यधिक अंतर होना। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। नेक्स्ट आगे देखिए, आठ आठ आंसू रोना मुहावरे का अर्थ है। आठ आठ आंसू रोना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो दोस्तों वो है बुरी तरह पछताना। क्या है? बुरी तरह पछताना, यानी कि आठ आठ आंसू रोना। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सिर उठाना मुहावरे का अर्थ है। सिर उठाना मुहावरे का अर्थ है, तो वो अर्थ क्या है? तो वो है दोस्तों विद्रोह करना। क्या है? सिर उठाना यानी कि विद्रोह करना। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 45 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, कागज की नींव नहीं, सॉरी, कागज की नाव नहीं चलती कहावत का सही अर्थ होगा। कागज की नाव नहीं चलती कहावत का सही अर्थ होगा, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें यानी कि बेईमानी से किया गया कार्य पूरा नहीं होता। कागज की नाव नहीं चलती यानी कि बेईमानी से किया गया कार्य पूरा नहीं होता, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, इसमें पढ़े फारसी बेचे तेल, देखो यह विदना का खेल, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? पढ़े फारसी बेचे तेल, देखो यह विदना का खेल, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? तो दोस्तों लोकोक्ति का सही अर्थ है शिक्षित होते हुए भी दुर्भाग्य से निम्न कार्य करना। तो इसमें right answer D number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें सैंतालीस नंबर प्रश्न है, मुँह की खाना मुहावरे के लिए सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ होगा। मुँह की खाना मुहावरे के लिए सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ होगा। तो सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या होगा? मुँह की खाना यानी कि परास्त कर, परास्त होना यानी कि हार जाना। तो इसमें right answer A number option सही उत्तर। आगे देखिए, तालू में दांत जमना मुहावरे का उपयुक्त अर्थ है, अर्थ है। बताइए, तालू में दांत जमना, राइट आंसर हो जाएगा वो है बुरे दिन आना। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तालू में दांत जमना यानी कि बुरे दिन आना। आगे देखिए, तूती बोलना मुहावरे का अर्थ है। तूती बोलना मुहावरे का अर्थ है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रसिद्ध होना। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तूती बोलना यानी कि प्रसिद्ध होना, ठीक है। आगे देखिए, नेकी कर कुएं में डाल लोकोक्ति का अर्थ है। नेकी कर कुएं में डाल लोकोक्ति का अर्थ है, तो दोस्तों लोकोक्ति का अर्थ हो जाएगा इसमें भलाई कर भूल जाना चाहिए, भलाई कर भूल जाना चाहिए। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, हंसा थे सो उड़ गए कागा कह गए दीवान। बताइए, हंसा थे सो उड़ी कह गए कागा रह गए दीवान, लोकोक्ति का अर्थ है वो क्या है बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अच्छे लोगों का देहांत हो गया। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कौन से शब्द या सॉरी कौन सा शब्द शरीर का पर्यायवाची नहीं है? तो शरीर का पर्यायवाची कौन सा नहीं है वो बताना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, वदन है ये मुख का पर्यायवाची है, वदन है ये मुख का पर्यायवाची है। बाकी घट, वपु और विग्रह ये तीनों दोस्तों शरीर के पर्यायवाची हैं। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, किस समूह में सभी शब्द बादल के पर्यायवाची है? बताइए, किस शब्द में सॉरी किस समूह में सभी शब्द बादल के पर्याय हैं? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नीरद, बलाहक और जलद, ये तीनों दोस्तों क्या है, ये बादल के पर्यायवाची हैं। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चौवन नंबर का प्रश्न है, उसने तुणीर से अपना आखिरी बाण निकाला और शत्रु सेना पर छोड़ दिया, रेखांकित पद का पर्यायवाची होगा। तो यहाँ पे तुणीर, तुणीर का पर्यायवाची है वो क्या होगा? तो दोस्तों तुणीर का पर्यायवाची है वो इसमें निसंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निसंग। तो इसमें right answer C number option सही उत्तर। आगे देखिए, किस समूह के सभी शब्द एक ही शब्द के पर्यायवाची हैं? एक ही शब्द के पर्यायवाची हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, इसमें देखिए अनल, पावक, कृशानु और हुतासन, अनल, पावक, कृशानु, हुतासन, ये सभी के सभी हैं। ये दोस्तों पर्यायवाची हैं और ये आग के पर्यायवाची हैं। किसके पर्यायवाची हैं? आग के पर्यायवाची हैं। तो अपना इसमें right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विलोम विलोम शब्दों की दृष्टि से कौन सा विकल्प त्रुटिपूर्ण है? विलोम शब्दों की दृष्टि से कौन सा विकल्प त्रुटिपूर्ण है? तो यहाँ पर देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों देखिए भय साहस, ठीक है, यहाँ पे देखिए भय साहस ये गलत हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। भय का क्या होता है? निर्भय होता है, ठीक है। यहाँ पे साहस है वो यहाँ पर गलत दे रखा है। बाकी बर्बर सभ्य, बड़बड़िया, गुमसुम, बाध्य, निर्बाध, बाकी तीनों सही है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए ईसत शब्द का विलोम है, ईसत शब्द का विलोम है वो क्या होगा? तो ईसत शब्द का विलोम हो जाएगा दोस्तों प्रचुर, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए विलोम शब्दों की दृष्टि से कौन सा विकल्प गलत है? तो कौन सा विकल्प गलत है ये देखिए यहाँ पे देखिए अल्पज्ञ, बहुज्ञ, उन्मूलन, रोपण, निषिद्ध, विहीन, बिल्कुल सही है, तीनों सही है इसमें। अब यहाँ पे देखिए छली ईमानदार, ठीक है दोस्तों छली का विलोम निश्चल होता है, ईमानदार यहाँ पर गलत दे रखा है, छली का क्या होता है? निश्चल, तो इसमें right answer C number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए निश्वास का विलोम होगा, बताइए निश्वास का विलोम है वो क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा निश्वास का विलोम होता है उच्छ्वास, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। अब आगे देखिए निम्न में से अधिकरण हिंदी शब्द के समकक्ष, समकक्ष अंग्रेजी शब्द होगा, तो अधिकरण को इंग्लिश में क्या बोलते हैं ये बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ट्रिब्यूनल, ठीक है, ट्रिब्यूनल। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ट्रिब्यूनल। आगे देखिए इसमें इकसठ नंबर का प्रश्न है, देखिए निम्न में से पर्सोनेल अंग्रेजी शब्द के समकक्ष हिंदी शब्द होगा, पर्सोनेल का हिंदी में अर्थ है वो क्या होगा? तो इसका अर्थ हिंदी में होगा दोस्तों क्रामिक, सॉरी सॉरी कार्मिक, क्या होगा? कार्मिक। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। पर्सोनेल का मतलब क्या होता है? कार्मिक, तो इसमें आ, सी नंबर का जो ऑप्शन है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इंटेंट अंग्रेजी शब्द का हिंदी रूपांतरण होगा, इंटेंट अंग्रेजी शब्द का हिंदी रूपांतरण होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आशय, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आशय। आगे देखिए तिरसठ नंबर प्रश्न है, निम्न में से परिभाषिक शब्दों का कौन सा विकल्प असंगत है? निम्न में से परिभाषिक शब्दों का कौन सा विकल्प असंगत है? तो कौन सा विकल्प है वो इसमें असंगत है वो बताना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों नेग्लिजिबल ठीक है, इसका मतलब होता है नगण्य। यहाँ पे भाई भतीजावाद है वो गलत दे रखा है, इसका मतलब होता है नगण्य, ठीक है, नेग्लिजिबल का। और यहाँ पे ओनस, दायित्व, ऑफर, प्रस्ताव, प्रोजेक्ट, परियोजना, बाकी तीनों सही है। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कुबेर की नगरी वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। कुबेर की नगरी वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा, तो वो कौन सा शब्द है? तो वो है दोस्तों अलकापुरी। तो इसमें right answer A number option सही उत्तर अलकापुरी। आगे देखिए, भाषण देने में चतुर वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। भाषण देने में चतुर वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा, तो वो शब्द कौन सा होगा? वो शब्द है दोस्तों वाक चातुर्य। क्या हो जाएगा? वाक चातुर्य। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, स्त्री के स्वभाव जैसे स्वभाव वाला व्यक्ति वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। स्त्री के स्वभाव जैसे स्वभाव वाला व्यक्ति वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा, तो वो शब्द कौन सा होगा? वो होगा दोस्तों स्त्रीण। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, स्त्रीण। आगे देखिए, तनु तनु शब्द युग्म का सही अर्थ भेद बताना है। एक में छोटी ई की मात्रा है और एक में बड़ी, सॉरी एक में बड़ी और एक में छोटी, ठीक है, ऊ की मात्रा है। तो यहाँ पे देखिए, जहां पर आपको छोटी मात्रा दिख रही है, ठीक है, तनु के अंदर, उसका अर्थ क्या होता है? उसका अर्थ होता है दोस्तों पतला। और एक होता है जिसमें तनु, जिसमें बड़ी की बड़ी ऊ की मात्रा लगी हुई है, तो उसमें उसका अर्थ होता है पुत्र। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध है? वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो वो है कोआ। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कोआ। आगे देखिए, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो वो है दोस्तों तदंतर, ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, तदंतर। आगे देखिए, इसमें एक में है अपत्य और एक में है अपथ्य, ठीक है, शब्द युग्म का सही अर्थ भेद बताना है। अपत्य का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों अपत्य का मतलब होता है संतान और अपथ्य का मतलब होता है परहेज। तो इसमें right answer A number option सही उत्तर। आगे देखिए, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का अपने को क्या करना है? चयन करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए शुद्ध शब्द क्या हो जाएगा? योगी राज है वो इसमें बिल्कुल शुद्ध शब्द है। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। रेणु के अंदर बड़ी यू की मात्रा लग रही है, लेकिन यहाँ पे छोटी यू की मात्रा लगेगी तब जाके ये सही होगा, ठीक है। यहाँ पे रागनी है तो दोस्तों रागनी नहीं होता, रागिनी होता है। और यहाँ पे देखिए वाहनी, वाहनी नहीं होता, वाहिनी होता है, ठीक है। तो इसमें right answer A number option सही उत्तर। आगे देखिए, अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। तो अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का अपने को इसमें चयन करना है। तो इसमें देखिए दोस्तों, देखिए सतत, ठीक है, तो यहाँ पे सतत के अंदर देखिए जो दूसरा नंबर का तय है वो आधा है, ठीक है, तो ये गलत दे रखा है, इसमें पूरा तय आता है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, यह एकांकी बहुत अच्छी है वाक्य में अशुद्धि का प्रकार है। यह एकांकी बहुत अच्छी है वाक्य में अशुद्धि का प्रकार है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें लिंग संबंधी अशुद्धि है, यह एकांकी बहुत अच्छा है, ठीक है, तो ये अच्छा है आता, अच्छी गलत दे रखा है, तो इसमें लिंग संबंधी अशुद्धि है, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, तो दोस्तों शुद्ध वाक्य का अपने को इसमें क्या करना है, चयन कर, चयन करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, देखिए पानी खोल रहा था, पानी खोल रहा था, ठीक है, तो और देखिए दोस्तों मैं उसके घर कई बार जा आया हूँ, ठीक है, दूध खोल रहा है, वह हंस उठा, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें पानी खोल रहा है, ठीक है, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन रहा था, ठीक है, अशुद्ध वाक्य है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। इसमें देखिए अशुद्ध वाक्य कर लेना, ठीक है, 74 में। आगे देखिए इसमें पदक्रम संबंधी अशुद्धियों की दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा है, पदक्रम संबंधी अशुद्धियों की दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों प्राचार्य के साथ चार अध्यापक और दो चपरासी थे, तो इसमें right answer B number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए निम्न में से अशुद्ध वाक्य का चुनाव कीजिए, तो अशुद्ध वाक्य कौन सा है, तो इसमें देखिए बुआ जी आप क्या कर रही है, बुआ जी आप क्या कर रही हैं, ठीक है, तो ये अशुद्ध वाक्य है, तो इसमें राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें भीड़ शब्द में प्रयुक्त संज्ञा है, तो भीड़ शब्द में कौन सी संज्ञा है, तो इसमें समुदायवाचक संज्ञा है, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए ब्राह्मणत्व शब्द है, तो दोस्तों ब्राह्मणत्व शब्द है तो ये शब्द है भाववाचक संज्ञा का, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए स्वयं स्वतः है किस प्रकार के सर्वनाम है, स्वयं स्वतः है किस प्रकार के सर्वनाम है, तो ये निजवाचक सर्वनाम है, क्या है, निजवाचक सर्वनाम है, C number option right answer. आगे देखिए अगर गोली चलती तो नाश हो जाता वाक्य में सर्वनाम है, अगर गोली चलती तो नाश हो जाता वाक्य में सर्वनाम है, तो कौन सा सर्वनाम है, तो इसमें संबंधवाचक सर्वनाम है, तो इसमें right answer C number option सही उत्तर। आगे देखिए वह मोटा आदमी था, तो यहाँ पे मोटा रेखांकित पद में विशेषण है, तो कौन सा विशेषण है मोटा में? तो इसमें विशेषण है गुणवाचक, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, व्यवहार से विशेषण बनता है, व्यवहार से विशेषण बनता है, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें व्यवहारिक, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्न में से अकर्मक क्रिया का चुनाव कीजिए। अकर्मक क्रिया कौन सी है इसमें? तो देखिए, राघवन दिन भर सोता है, राघवन दिन भर सोता है, इसमें अकर्मक क्रिया है, ठीक है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, इसमें निम्नलिखित वाक्यों में से आ, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया नहीं है? अकर्मक क्रिया किसमें नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें सुनीता ने अपने पिताजी से फ़ोन करवाया, ठीक है, तो ये क्या है? ये सकर्मक क्रिया है, ठीक है, तो बाकी तीनों के अंदर अकर्मक क्रिया है, तो इसमें right answer C number option सही उत्तर। आगे देखिए, तुम वहाँ मत जाओ, यह वाक्य किसका उदाहरण है? तुम वहाँ मत जाओ, यह वाक्य किसका उदाहरण है? तो ये उदाहरण है दोस्तों निपात का, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्नलिखित में से यानी कि निम्नलिखित में किस पर बलाघात है? किस पर बलाघात है बताइए। वह घर से ही चला जाएगा, तो दोस्तों बताइए राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है दोस्तों ही, ही है वो क्या है? बलाघात, ठीक है, ही पर ही बलाघात है। आगे देखिए, अनभिज्ञ का अर्थ क्या होता है बताइए। यहाँ पे पूछा गया है कि दोस्तों अनभिज्ञ का अर्थ होता है जो किसी एक बात को नहीं जानता, तो अज्ञ शब्द का अर्थ होगा। तो अज्ञ शब्द का अर्थ क्या होगा? तो इसका अर्थ होगा दोस्तों जिसे जानना संभव, सॉरी असंभव हो, जिसे जानना असंभव हो, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिए, जो छात्र दिन रात परिश्रम करता है वह असफल नहीं हो सकता, रेखांकित पदबंध है। बताइए, जो छात्र दिन रात परिश्रम करता है वह, बताइए कौन सा पदबंध है ये? तो ये पदबंध हो जाएगा दोस्तों इसमें सर्वनाम पदबंध है। कौन सा पदबंध है? सर्वनाम पदबंध। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, वह विद्यालय आया तो, तो था, वह विद्यालय आया तो था परंतु पढ़ा नहीं, वाक्य में रचना के आधार पर यह किस प्रकार का वाक्य है? तो यह है दोस्तों संयुक्त वाक्य है, ठीक है, तो इसमें right answer C number option सही उत्तर। आगे देखिए, आलोक विद्यालय नहीं गया, अर्थ के आधार पर यह किस प्रकार का वाक्य है? तो ये वाक्य है दोस्तों निषेधार्थक, ठीक है, right answer B number option सही उत्तर। नहीं का प्रयोग हुआ है ना इसमें। आगे देखिए, किस कवि के उपनाम को लिखते समय किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है?
किसी कवि के उपनाम को लिखते समय किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें इकरा अवतरण चिन्ह, इकरा अवतरण चिन्ह, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हो सकता है आज श्याम जयपुर से लौट आए, वाक्य में क्रिया की कौन सी वृत्ति प्रकट होती है? हो सकता है आज श्याम जयपुर से लौट आए, वाक्य में क्रिया की कौन सी वृत्ति प्रकट होती है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों संदेह सूचक, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, सूर्य पूर्व में उदय एवं पश्चिम में अस्त होता है, वाक्य में क्रिया के पक्ष का चुनाव कीजिए। सूर्य पूर्व में उदय एवं पश्चिम में अस्त होता है, वाक्य में क्रिया के पक्ष का चुनाव कीजिए। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है नित्य बोधक, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, तुम कल जल्दी नाश्ता तैयार करना, तुम कल जल्दी नाश्ता तैयार करना, वाक्य में कौन सा पुरुष प्रयुक्त हुआ है? वाक्य में कौन सा पुरुष प्रयुक्त हुआ है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें मध्यम पुरुष, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, अपनी दुकान सबसे सुंदर है, रेखांकित शब्द में कारक है। अपनी दुकान सबसे सुंदर है, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें संबंध कारक, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राम श्याम से ईर्ष्या करता है, वाक्य में कारक है। राम श्याम से ईर्ष्या करता है, वाक्य में कारक है, तो कौन सा कारक है? तो इसमें अपादान कारक है, ठीक है, ईर्ष्या करना यह अपादान कारक के अंतर्गत आता है। आगे देखिए, लड़कियों द्वारा एक गीत गाया गया, वाक्य में किस प्रकार का वाच्य का प्रयोग हुआ है? लड़कियों द्वारा एक गीत गाया गया, राइट आंसर हो जाएगा वो है क्रमवाच्य, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, अब यहाँ से चला जाए, अब यहाँ से चला जाए, वाक्य में कौन सा वाच्य है? तो इसमें कौन सा वाच्य है? तो इसमें भाववाच्य है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, आकारांत पुल्लिंग संज्ञा शब्दों में आ के स्थान पर क्या जोड़ा जाए कि वे बहुवचन बन जाए? आ के स्थान पर क्या जोड़ा जाए कि वे बहुवचन बन जाए? राइट आंसर हो जाएगा वो है ए, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्न में से किस शब्द के आइन प्रत्यय जोड़ने पर वह पुल्लिंग स्त्रीलिंग बन जाएगा? निम्न में से किस शब्द के आइन प्रत्यय जोड़ने पर वह पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बन जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा वो है लाला, तो इसमें राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस शब्द के आइन प्रत्यय जोड़ने पर वह पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बन जाएगा? ठीक है, तो लालाइन, ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है।
तो दोस्तों, ये मैंने आज आपको जो पांचवा नंबर का हिंदी का मॉडल पेपर है वो एसआई भर्ती के लिए कंप्लीट करवा दिया है। पिछले चार मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा Rajasthan police SI Hindi model paper के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके पिछले जो चार टेस्ट हैं वो ज़रूर दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।